महा जन्पदे कबल मसी के जमाने में कुछ जन्पदे ज्यादा ताकतवर थी और उनकी जुगरासियाई हदे वसी होती गई इस तरह इन ताकतवर जन्पदों को महा जन्पदे कहां जाने लगा इस्वी सन से पहले छटी सदी कबल मसी तक जुनुबी भारत में बहुत सी छोटी बड़ी आजाद रियासत वजूद में आई इस कबल मसी के जमाने में कुछ जन्पदे मिलकर महा जन्पदों वजूद में आई उसे वक्त सोला महा जन्पदों को खास एहमियत हासिल हो गई इन में से हम कुछ खास महा जन्पदों का मुटाला करेंगे कोसल महा जन्पद हिमालिया के दामन में नेपाल और उत्तर परदेश में फैली हुई थी शरावस्ती, कशावती और साकेट इस रियासत के मशूर शहर थे शरावस्ती कोसल महा जन्पद की राजडानी थी गोतंबुद शरावस्ती की मशूर खान का जैतवन में तवील अरसे तक क्याम पजिर थे कोसल का राज़ा तरसेल जित वर्दमान माविर और गोतंबुद का एहम असर था कोसल की राज प्यासत मगहत में जन्पद हो गई वत्स महा जन्पद उत्तर परदेश में अर्याग यानि अलाबाद के आसपास के इलाके में फैली हुई थी पुराने जमाने का कोशंबी ही कोसं कहलाता है ये एक अहमतियाती मरकस था कोशंबी के तीन बेहद रईज रईस ताजिरों ने गोतंबुद और उनके तीरोकार के लिए तीन विहारे तफ्तामीर की थी कोशंबी का राजा पुद्द्देन गोतंबुद का अहम असर था उद्देन राजा के बाद वद्स महा जन्पत का आज़ादाना वजूद ज्यादा अरसे तक कायन नहीं रहा उसे अवंती महा जन्पत के राजा ने फतेह करके अपनी रियासत में शामिल कर लिया था अवंती कदीम महाजनपद अवंती मध्यपरदेश के इलाके मालवा में थी शहर उज्जेनी अवंती की राजदानी थी उज्जेनी एक एहम तिजारती मरकस था अवंती का राजा परदिवत वर्धमान महविर और गोतम भुत का एहम असर था अवंती के राजा नंदी वर्धन के डौर में अवंती मग्द की रियसत में जम हो गई मगद बेहार के शहर पटना और गया के आसपास के इलाके और बंगाल के कुछ हिस्से में कदीम मगद महाजनपद थी राजग्रा उसकी राजदानी थी नहाजित तामिरात महागोविंद ने बंबिसार का शाही महल तामिर किया था बंबिसार के दरबार में जैवक एक मशूर तबीब था बंबिसार ने गोतम भुत की शागिर्दी अभ्तियार की थी झाल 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 झाल